हेलो गाइस, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। Saudi Aramco project पे जब आप टेस्ट देने के लिए जाते हो, इन केस अगर आपका टेस्ट फेल हो जाता है, आप अनक्वालिफाइड आपको घोषित कर दिया जाता है, तो ऐसे कंडीशन में कंपनी आपके साथ क्या कर सकती है? ठीक है, आपकी सैलरी कम कर देगी, आपको अपने होम कंट्री भेज देगी, पोजीशन को कम कर देगी, क्या कर देगी? नए लोग में जो फ्रेशर्स हैं, जो Saudi Aramco project पे काम नहीं किए हैं, उनके अंदर एक डर की भावना है, एक डर बैठा हुआ है मन के अंदर में। उस डर को मैं निकालने के लिए आया हूँ। इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, आपके मन से सारे डाउट्स क्लियर हो जाएगी। जब भी आप जाते हैं दूसरे कंट्री में, स्पेशली सऊदी अरब के अंदर में, तो वहाँ पे एक बहुत बड़ी पेट्रोकेमिकल कंपनी है जो ऑयल एंड गैस, वहाँ की जो पेट्रोलियम कंपनी है Saudi Aramco, जो वर्ल्ड वाइड इंटरनेशनली काम करती है, आप इसको जानते होंगे। Saudi Aramco project पे जब भी आप जाएंगे काम करने के लिए, तो कुछ उसके प्रोसीजर हैं, कुछ उसके कंडीशंस होते हैं, कुछ ऐसे काम होते हैं, कुछ ऐसे वर्क हैं, कुछ ऐसे पोजीशंस होते हैं जिन्हें टेस्ट देना पड़ता है। ऐसे बहुत सारे पोजीशंस हैं जो टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, सीधा गए और लग गए काम पे, उससे उसे मतलब नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे पोजीशंस हैं जैसे क्यूसी, क्वालिटी चेकर होता है, सेफ्टी ऑफिसर या सेफ्टी मैनेजर, ठीक है ना, जो क्रिटिकल कुछ वर्क होते हैं, ऐसे लोगों को टेस्ट देना पड़ता है Saudi Aramco project पे। और जब तक अप्रूवल लेटर नहीं आता है, जब तक आप पास नहीं कर जाते हैं, तब तक आप फुल फॉर्म में काम नहीं कर सकते हैं Saudi Aramco project पे। यही उसकी प्रोसीजर होती है बेसिक। तो जब भी आप सऊदी अरब जाएंगे Saudi Aramco project पे, अगर आपका कुछ ऐसा काम है जिसका अप्रूवल रिक्वायर्ड है, जिसको टेस्ट रिक्वायर्ड है, आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, एग्ज़ाम पास होना पड़ेगा, वहाँ से अप्रूवल लेटर लेकर आना पड़ेगा, आपकी कार्ड बनेगी, आईडी बनेगी, तभी आप अपने पोजीशन में काम कर सकते हैं Saudi Aramco project पे। इन केस अगर आपका फेल हो जाता है इंटरव्यू, आप फेल हो जाते हैं, आपको अनक्वालिफाइड घोषित कर दिया जाता है, अनक्वालिफाइड आपको बोल दिया जाता है, ऐसे कंडीशन में आप क्या करेंगे? क्या कंपनी आपको वापस घर भेज देगी, क्या करेगी? ये कुछ डाउट्स है, मैं इस पे जा रहा हूँ बात करने के लिए, लेकिन इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, अदरवाइज़ आपको कोई फ़ायदा नहीं है, समझ नहीं आएगी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम शहाब शाकिब है और मैं आपसे बात करना चाहता हूँ Saudi Aramco project के बारे में। जब भी आप अपने कंट्री से जाते हैं सऊदी अरब के लिए, चाहे आपकी कंपनी कोई भी हो, मेन कॉन्ट्रैक्टर हो या सब कॉन्ट्रैक्टर हो, Saudi Aramco अगर प्रोजेक्ट है, आप उस पोजीशन को से आप बिलोंग करते हैं, उस पोजीशन से आप बिलोंग करते हैं जिस पोजीशन की रिक्वायर्ड है वहाँ पे टेस्ट देना, जैसे क्यूसी हुआ, सेफ्टी ऑफिसर्स हुआ, या और भी बहुत सारे पोजीशंस हो सकते हैं उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, Saudi Aramco स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। और आप जाते हैं टेस्ट देने के लिए, बस हो सकता है बैड लक, हो सकता है कभी-कभी ऐसा होता है ना, आप बहुत अच्छा काम जानते हैं, आप वेल क्वालिफाइड हैं, लेकिन इंटरव्यू नहीं निकल पाता है, आ, कुछ ना कुछ इशू हो जाता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स उसमें आ जाते हैं, कुछ कम मार्क्स से, कुछ कम नंबर्स से आप छट जाते हैं, आप फेल हो जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में कंपनी आपकी क्या करेगी, कंपनी आप अगर, अगर कंपनी के पास कोई दूसरा प्रोजेक्ट है, Saudi Aramco project के अलावा और भी कोई दूसरा प्रोजेक्ट है, तो वहाँ पे कंपनी आपको बिना किसी परेशानी के आपको मूव कर देगी, आप उस प्रोजेक्ट पे चले जाएंगे, आप काम कर लीजिए, वहाँ का जो प्रोसीजर है फिर उसको फॉलो कर लीजिए। अगर उस कंपनी के पास दूसरा कोई प्रोजेक्ट नहीं है, वही एक प्रोजेक्ट है, सिंगल प्रोजेक्ट है और वो Saudi Aramco है और आपको डिसक्वालीफाइड आपको बोल दिया गया है, आप फेल हो चुके हैं, आपका टेस्ट नहीं निकल पाया किसी कारण से, ऐसे कंडीशंस में Saudi Aramco कभी भी अलाउ नहीं करेगी आपको काम करने के लिए। तो या तो कंपनी आपका, आपको मूव कर देगी दूसरे प्रोजेक्ट पे, नहीं तो पोजीशंस को कम कर, अगर ऑप्शन नहीं है तो, तो कंपनी भी क्या करे, कंपनी के पास ऑप्शन होना चाहिए, कंपनी के पास कुछ ना कुछ ऑप्शंस होना चाहिए। या कंपनी आपको ऑफर करेगी आपका ये पोजीशंस था, आपको मैंने भेजा टेस्ट देने के लिए, लेकिन आपका टेस्ट नहीं निकला, मेरे पास ये काम है, आप कर सकते हैं। तो जहाँ तक सैलरी की बात है, अगर कंपनी के पास कोई ऑप्शन नहीं है तो सैलरी अगर वो काम दे रही है आपको, जो उस काम की जो सैलरी है उससे कम सैलरी वाले कोई काम कर रहे हैं आप, तो ऐसे कंडीशन में आपकी सैलरी कम कर सकती है कंपनी। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं, अगर किसी कारण से बोलते हैं कि नहीं मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा, मुझे उतना ही सैलरी चाहिए, तो आपको कंपनी आपके होम कंट्री भेज देगी। या तीन महीने बाद, छः महीने बाद अगर Saudi Aramco अलाउ करती है कि ठीक है तीन महीने के बाद आप फिर से एक और टेस्ट दे सकते हैं, एक और चांस मैं आपको दूंगा, तो कंपनी अगर आपको कोऑपरेट कर रही है, कोऑपरेटिव है, अच्छी कंपनी है, तो हो सकता है कि तीन महीने के बाद आपको फिर से दोबारा टेस्ट देने की कोशिश करें। ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं। साबिक है, अगर कंपनी के पास साबिक का प्रोजेक्ट है, Saudi Aramco भी है, तो साबिक में आप दे सकते हैं। अगर Saudi Aramco फेल हो गए तो साबिक में मूव कर देगी, साबिक में जाकर आप टेस्ट दे सकते हैं और साबिक का टेस्ट पास कर गए तो साबिक प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं। साबिक भी एक Saudi Aramco का सिमिलर ही प्रोजेक्ट है, Saudi Aramco जैसा ही है, Saudi Aramco ही समझिए, लेकिन दोनों की मैनेजमेंट अलग है, दोनों की स्टैंडर्ड अलग है, थोड़ी डिफरेंट होती है। तो अगर Saudi Aramco और साबिक अगर यहाँ से फेल हो गए, सो आपके कंपनी के पास कोई दूसरा प्रोजेक्ट है साबिक का, तो वहाँ मूव कर सकती है। या कोई तीसरा चौथा कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जहाँ पे Saudi Aramco या साबिक है ही नहीं, एक नॉर्मल जो है कंपनी काम लेकर काम कर रही है, तो ऐसे उस प्रोजेक्ट पे आपको मूव कर सकती है, आप काम कर सकते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये डिपेंड करता है कि कंपनी आपकी कितनी बड़ी है, कितनी अच्छी कंपनी है, कितनी कोऑपरेटिव है, कितना कोऑपरेट करना चाहती है आपके साथ, आपकी रिस्पेक्ट कितनी है कंपनी में, इस पर डिपेंड करता है। अब कंपनी के मूड के ऊपर में है, कंपनी का अगर दिमाग ख़राब हो गया तो आपको भेज सकती है वापस, इसमें कोई डाउट्स नहीं है। लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, ऐसा बहुत रेयर होता है, देखने को मिलता है कि कंपनी आपको सीधा आप इंटरव्यू फेल कर गए, आपका टेस्ट नहीं निकला और सीधा आप घर पे आ गए। तो ये कुछ स्टैंडर्ड है। तो फाइनली ओवरऑल ये कह सकते हैं कि टेस्ट होता है, टेस्ट को अगर आप फेल कर जाते हैं, टेस्ट पास नहीं करते हैं और Saudi Aramco चाहे तीन महीने के बाद, छः महीने के बाद एक और चांस देना चाहे तो दे सकती है, उसके मूड के ऊपर भी है, उसकी पॉलिसीज़ के ऊपर में है। और अगर कंपनी के पास दूसरी प्रोजेक्ट है तो आपको उस प्रोजेक्ट पे मूव कर देगी। कंपनी आपको ऑफर भी कर सकती है कि चलो ये पोजीशन आपका, फॉर एग्जांपल आप सेफ्टी ऑफिसर या सेफ्टी मैनेजर में आप गए हो, वहाँ पे Saudi Aramco Test आप फेल कर गए तो आप काम नहीं कर सकते। तो हो सकता है किसी दूसरे डिपार्टमेंट में सीट खाली हो, जगह खाली हो, आपको एडजस्ट करे, क्योंकि कंपनी को किसी बंदे को हायर करके और दोबारा वापस लेके आना और फिर से भेजना और फिर से लेकर दूसरे को आना बहुत एक्सपेंस उसका होता है, उसमें बहुत खर्च होती है कंपनी की, और कंपनी नहीं चाहती है जल्दी कि किसी को हम यहाँ से टर्मिनेट करें। तो कंपनी आपको ऑफर ज़रूर करती है, आपकी पोजीशन को कम कर देगी या दूसरे डिपार्टमेंट में आपको ट्रांसफ़र करेगी जहाँ पे टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप मेरी बात को ध्यान से समझ पा रहे होंगे, मैं बहुत ही अच्छे से क्लियर और एकदम step by step मैं आपको समझाया हूँ इस वीडियो के अंदर में। कंपनी आपको दूसरे डिपार्टमेंट, लेकिन आपकी होशियारी इसी में है, आपकी समझदारी इसी में है। अगर आपकी Test फेल हो गई है, आप फेल हो चुके हैं, आपकी टेस्ट नहीं निकल पाई किसी कारण से, कुछ नंबर्स, बहुत बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि कुछ नंबर से, बहुत ही कुछ नंबर से, थोड़े नंबर से आप छट जाते हैं, आपको रिजेक्ट, रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है, आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है Saudi Aramco project पे। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्विकली समझदारी यही है कि आपको दूसरा काम दूसरे डिपार्टमेंट में कंपनी अगर ऑफर कर रही है, सैलरी थोड़ी कम भी कर रही है तो इट्स ओके, आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं है, ये हमारे स्वाभिमान के ख़िलाफ़ है, ये हमारे रिस्पेक्ट के ख़िलाफ़ है, ये अच्छी बात नहीं है, मेरे साथ अच्छा नहीं हुआ, मैं अपने घर ही जाऊँगा लेकिन काम नहीं करूँगा, तो ये आपकी डिसीजन हो सकती है। लेकिन ये एक, एक अच्छी बात है, कम से कम आप इतना पैसा लगा कर गए हो तो आपको वहाँ पे कुछ एक्सेप्ट करके या कुछ पैसा एक साल या दो साल एक कॉन्ट्रैक्ट तो आपको पूरा करना ही चाहिए। यही एक अच्छी नीति होती है, एक अच्छी प्लानिंग के तहत ये काम किया जाता है। बहुत गर्मी है, जब भी वीडियो बनाते हैं तो ये फ़ैन वगैरह सब बंद करना पड़ता है क्योंकि साउंड आते हैं, फिर रिकॉर्डिंग में प्रॉब्लम होती है। तो ये मैं पूरा भीग चुका हूँ। तो मेरी बात को से अगर आप सहमत हैं, अगर कुछ सीखने को मिला आपको मेरे वीडियो से, तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए और किस टॉपिक पे वीडियो आपको चाहिए कुछ बताइए, ताकि टॉपिक आप दीजिए, आप मुझे टॉपिक दो। और Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, कमेंट बॉक्स वही आते हैं कमेंट्स जो मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूं, तो उसमें मज़ा नहीं आता है कि फिर एक ही चीज़ को बार-बार वीडियो बनाकर मैं आपको दिखाता रहूं और आपको मैं समझाता रहूं। उसका प्लेलिस्ट मैं डाल देता हूं, Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग जितनी भी वीडियो है उस सारे वीडियो की प्लेलिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग मैं डाल देता हूं, वहां पे क्लिक कीजिए, पूरी वीडियो आपको मिलेगी। सौ दो सौ वीडियो से ज़्यादा मिलेगी, सिर्फ Gamca मेडिकल पे मैंने वीडियो बनाया है। कुछ डाउट्स है तो क्लियर कीजिए, आगे भी मैं Gamca मेडिकल पे वीडियो बनाता रहूँगा।